वेल तेजस्वी और करन के फैंस को क्या मिलनी वाला है एक और बड़ा प्यारा सर्प्राइज वेल क्या कुछ है हो रहा फैंस क्यों हो रहे है एक्साइटर सोचल मीडिया पेच अली आपको बताते हैं तो ममान्स दिख रहा है उनका प्यार दिख रहा है उनका togetherness दिख रहा है, goofiness, miwi और fun लिख रहा है यह सारा कुछ fans जो है काफी पसnd कर रहे थे इसनी के साथ-साथ जो जच्जज थैं dw fps काफी जादा यहीं कारण को पसंद कर रहे थे इससी यहीज तो इस एपिसोड को हिट बनने से तो कोई रोख नहीं सकता फर शॉर लेकिन उसी के साथ साथ अब सामने ऐसी खबरे आ रही है कि क्या तेजस्वी और करन दोनों एक साथ होस्ट करने वाले हैं तो आपको बता दे पूरा सीजन तो नहीं पता लेकिन फिलहाल जो है एक विडि क्या है दांसदिवाने जूझां के सेट पहूच गई है As we know today is Monday Monday ओ Tuesday के दिन डांसदिवाने जूझा सो शूट है और डांसदिवाने जूझां के शूट के वक्त जो है तेजसली अब आखिर जो है करन चंद्रा से तो भाइ बाए कहेदेते हैं। अपट अंधर जारी जाते हैं। इसके बाद अब खबरे आने लगे है। लोग बात करने लगे हैं। कि यह दोनों जो है। शायद दानस्वाने जूनियर्स पर एक बार होष करने वाले हैं। अब उससे और फान्स स्पेकलेट करने लगए है कि क्या कलरपर्सो का इपिसोड इतना बड़ा हिट है। ये देखने के बाद कलर्स को, मेकर्स को शो के जो इन्वेस्टर्स है या जो शो को बना रहे है, मेकर्स है। उन्होंने ये decision लिया है कि तेजस्वी करण की जोड़ी super hit है, fans crazy है, trend पे चल रहा है, dance जिवाने जूनियस तो हमने इन दोनों को throughout the season host करने देना चाहिए तो इस तरीके से लोग speculate कर रहे है कि dance जिवाने जूनियस जो है पूरा season तेजस्वी करण host कर सकते है वेल पूरा season तो नहीं पता, क्योंकि of course नागिन भी शुरू है तो पूरा season तेज़ा कर पाएगी नहीं कर पाएगी या उसे approach किया गया भी है या नहीं पूरे season के लिए ये कोई नहीं जानता लेकिन फिलाल जो तेजस्वी नागिन के सेट पे शायद आजुन को छुटी है इसलिए करन को मिलने गई है ऐसा हो सकता है या फिर हो सकता है कि actually वो shoot करने गई है और इस हफते का भी जो episode है dance जिवानी जूनियर्स का वो करन के साथ नज़र आएगी क्या कुछ आपको लग रहा क्या कुछ हो सकता है क्या आप चाहोगे कि तेजस्वी करन दोनों मिलके dance जिवानी जूनियर्स throughout the season एक साथ होस्ट करें what's your take let me know in the comments I'll see you guys soon